हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? तो भाई मैं उम्मीद कर रहा हूं आपके बोर्ड्स और आपके एंट्रेंस की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही है। इन केस अगर आपको कैसी भी दिक्कत होती है तो आप इस गिवन नंबर पे हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि HumHainna. तो भाई आज वाला सेशन हमारा एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से जितना ज़्यादा रिलेवेंट होने वाला है, उससे कहीं ज़्यादा गुना हमारा रिलेवेंट होगा बोर्ड पॉइंट ऑफ व्यू से। आज मैं आपसे कुछ चार कॉमन मिस्टेक्स की बात करूंगा जो अक्सर हम अपने राइटिंग सेक्शन के अंदर करते हैं। तो पेन और पेपर लेके ज़रूर बैठिएगा, क्योंकि ये वाला सेशन आप बहुत अच्छे से एंजॉय करने वाले हो। तो चलते हैं भाई, मैं आपसे बात करता हूं आज हमारी पहली गलती की। पहली गलती, ठीक है, पहली गलती होती है भाई हमारा ऑर्डर ऑफ प्रोनाउन। अच्छे से आप लोग हेडिंग लगा लीजिए, ऑर्डर ऑफ प्रोनाउन। तो भाई इसमें हमें क्या लगता है कि हम अपनी सेंस के हिसाब से बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, बट वो गलत होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लो तीन लोगों की बात हो रही है कि भाई मैं, तुम और वो एग्जाम में पास हो गया है। तो अक्सर हम क्या गलती करते हैं, तो यहां पर मैं लिख रहा हूं हमारी गलती, ठीक है, और इन गलतियों को अब हमें कैसे पकड़ना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो मैंने अक्सर देखा है कि हम कैसे लिखते हैं भाई, आई, यू एंड ही, देखना ध्यान से देखना इस चीज को, I, you and he have passed the exam, have passed the exam. आप भी बोलोगे क्या गलती है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो अच्छा लग रहा है, हमारी सेंस के अकॉर्डिंग हमें तो अच्छा लग रहा है, बट भाई एग्जामिनर यहां पर आपका सीधा सीधा नंबर कट कर लेगा। क्यों कट कर लेगा, अब इसको ध्यान से समझना है, हमें एक रूल सीखना है। क्या रूल है हमारा? पहला रूल हमें कहता है कि जब कभी भी हमें एक पॉजिटिव सेंस आएगी, कैसी सेंस आएगी, एक पॉजिटिव सेंस आएगी, तो वहां पर हमारा जो प्रोनाउन का ऑर्डर है वो कैसा होगा। सबसे पहले हमारा आएगा सेकंड पर्सन, फिर हमारा आएगा थर्ड पर्सन, और फिर उसके बाद आएगा हमारा फर्स्ट पर्सन। भाई ये वाली चीज आप जितने अच्छे से स्टार मार्क कर सकते हो स्टार मार्क कर लो, ये पूरा बक्सा ही आप स्टार मार्क कर लो। मैं क्या कह रहा हूं, मैं फिर से दोहराता हूं इस बात को। जब कभी भी हमें एक पॉजिटिव सी सेंस आएगी, पॉजिटिव सी सेंस कैसे कि भाई हम पास हो गए, है ना, पॉजिटिव सी सेंस आई, हम शिमला जा रहे हैं, अरे वाह हम शिमला जा रहे हैं, है ना, तो पॉजिटिव सी सेंस है, तो उसके अंदर हमें कैसा हमारा ऑर्डर रहेगा, पहले हमारा सेकंड पर्सन आएगा, फिर हमारा थर्ड पर्सन आएगा, और फिर हमारा फर्स्ट पर्सन आता है। तो इसका करेक्ट सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट सेंटेंस हमारा हो जाएगा यू, यू हमारा क्या है सेकंड पर्सन, ही, ही हमारा क्या है third person, and I, you, he and I have passed the exam, have passed the exam. ये हमारा बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस है, ठीक है ना। तो मुझे पता है आप में से बहुत बच्चे ये वाली गलती करते हो, पर आपने राइट टाइम पे ये वीडियो देख ली, अब आप एग्जाम के अंदर ये गलती नहीं करोगे। एक और एग्जाम्पल ले लेते हैं, ऐसी कोई आफत थोड़ी ना आ रही एग्जाम्पल्स की, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मान लो कि अगर ऐसे लिखा है कि he I and you, he and I, he I and you, अब तीन लोगों की बात हो गई ना, are going to Shimla, are going to Shimla, ठीक है। तो आप कहोगे कि भाई क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं है, बट भाई अब तो हमने रूल सीख लिया है और हमारा रूल क्या कहता है कि जब कभी भी एक पॉजिटिव सेंस आएगा हमें तो हमें क्या देखना है, हमें सबसे पहले सेकंड पर्सन लगाना है, फिर हमें थर्ड पर्सन लगाना है और फिर हमें फर्स्ट पर्सन लगाना है। क्या दो वाली बात नहीं समझ में आई? मुझे उम्मीद है आपको ये बात बिल्कुल आपके खून के अंदर गई होगी। कमेंट के अंदर जरूर बताना है कि बात ब्लड में गई है या नहीं गई। तो करेक्ट सेंटेंस हमारा क्या बनेगा, हमारा करेक्ट सेंटेंस बनेगा you, he and I are going to Shimla, are going to Shimla. ठीक बात है, एकदम करेक्ट है एकदम। चलो जी ठीक है, मजा आ गया आपको। आगे चलते हैं भाई। अब ये तो बात कर ली मैंने कि भाई एक पॉजिटिव सा सेंस हो, जब कभी हमें एक नेगेटिव सा भी सेंस आता है या फिर उसके अंदर एक तरीके का कन्फेशन होता है, या फिर हम किसी, किसी तरीके का पाप कर रहे होते हैं, है ना, या कोई हम फॉल्ट कर देते हैं, कोई मिस्टेक कर देते हैं ना, झूठ बोल देते हैं, तो ये क्या है, ये एक तरीके की नेगेटिव सी सेंस देता है। तो जब कभी भी एक नेगेटिव सेंस आएगी तो उसके अंदर हमारा जो ऑर्डर होगा प्रोनाउन का वो क्या हो जाएगा, वन, टू और थ्री। इस बात को बिल्कुल ध्यान रखना है। क्या सीख रहा हूं मैं, देखो जब कभी भी पॉजिटिव सेंस आएगी तो क्या रहेगा ऑर्डर हमारा, सेकंड पर्सन, थर्ड पर्सन और उसके बाद फर्स्ट पर्सन। जब कभी भी एक नेगेटिव सेंस आएगी तो हमारा क्या रहेगा, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और फिर थर्ड पर्सन। क्या बात कर रहा हूं, एग्जाम्पल लेता हूं, ऐसे थोड़ी ना बात समझ आएगी, एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल मैं कहता हूं भाई, जैसे कि, अ, आपके पास एक गलती लिखी हुई है, देखो मैं पहले ही बता रहा हूं कि ये गलती है, है ना, कि he I and you, he I and you, ध्यान से देखना कितना मजा आएगा इसमें, हैव मेड अ मिस्टेक, हम एक गलती कर रहे, हम, हमसे एक गलती हो गई, ठीक है भाई, अ, उससे, मुझसे और तुमसे एक गलती हो गई, ठीक है ना। तो अब यहाँ पे क्या है, नेगेटिव सेंस आ गया, और हमने क्या देखा है, जब कभी भी नेगेटिव सेंस आएगा तो हमारा क्या होना चाहिए, पहले फर्स्ट पर्सन की बात होगी जो कि आई, फिर सेकंड पर्सन यू, और फिर उसके बाद third person and he have made a mistake. Clear है भाई आपको ये चीज बढ़िया से, मजा आ गया, नोट कर लिया आपने, आगे चलने की इजाजत है, ये स्मॉल आएगा भाई, ठीक है जी, बढ़िया से चलते हैं जी आगे। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपने इसको नोट कर लिया होगा, ठीक है ना। आगे चलते हैं भाई, आगे मैं आपसे बात करता हूं अब <clears throat> हमारी सेकंड गलती की।
सेकंड गलती भाई हम क्या करते हैं कि हमारे कुछ एडजेक्टिव्स होते हैं। एडजेक्टिव्स कौन से होते हैं? जो हमारे नाउन की विशेषता बताते हैं, ठीक है। कुछ या ऐसे मान लो कुछ वर्ड्स होते हैं हमारे, सिंपल भाषा के अंदर रखेंगे हम, बिल्कुल कॉम्प्लिकेटेड नहीं करूंगा, राइट, क्योंकि मुझे पता है आपने grammar नहीं पढ़ी उतनी। कुछ वर्ड्स होते हैं हमारे जिनकी हमारी क्या होती है, वो वर्ड्स कौन से, पहले तो मैं वर्ड्स की बात कर लेता हूँ, ठीक है। वो वर्ड्स होते हैं भाई जैसे कि मान लो परफेक्ट, ठीक है, साथ साथ लिखते रहना मेरे, परफेक्ट हो गया, यूनिक हो गया, ठीक है, और हो गया हमारा एक्सीलेंट, ठीक है, और हो गया हमारा ट्रायंगुलर, ट्रायंगुलर, ठीक है, और हो गया हमारा रेक्टेंगुलर, कोई भी शेप हो गया है ना रेक्टेंगुलर, ठीक है, और हो गया हमारा पैरेलल, हर बोलते हैं ना हम parallel, R A double L E L, parallel, perpendicular, perpendicular का साइन मैं ऐसे ही बना रहा हूँ भाई, आप समझ जाना, राउंड, ठीक है, कोई चीज़ राउंड है, ठीक है, सोलर है ना, और उसके बाद आप याद रख सकते हो ल्यूनर है ना, और उसके बाद आप याद रख सकते हो भाई मिल्की है ना, मिल्की हो गया, और डेड, डेड, डेड आप याद रख सकते हो, बहुत अच्छा है भाई डेड, और आप याद रख सकते हो इम्पॉसिबल हो गया आपका, ठीक है, इम्पॉसिबल, और आप याद रख सकते हो भाई एम्प्टी, एम्प्टी है ना, बहुत अच्छा है भाई एम्प्टी, तो बहुत बढ़िया एग्जाम्पल निकलेगा, देखना कैसे क्लियर होगा ना ये चीज़, आप देखना इसको। सुप्रीम आप याद रख सकते हो, ठीक है, और भी, और भी वर्ड्स होते हैं बट मेन आप इतने याद रखोगे तो बहुत है। अब क्या बात कर रहा हूँ भाई, देखो ये जो वर्ड्स है ना इनका सुपरलेटिव नहीं बनता। अब ये सुपरलेटिव क्या होता है, अरे बाप रे क्या वर्ड आ गया ये सुपरलेटिव, है ना, इनका सुपरलेटिव भी नहीं बनता और इनका कोई कंपैरेटिव भी नहीं बनता। देखो भाई अब सबसे पहले बात करता हूं मैं आपसे कंपैरेटिव और सुपरलेटिव ये क्या होती है। कंपैरेटिव डिग्री होती है, जैसे कि आपने देखा होगा ना, मैं सिंपल भाषा के अंदर समझा रहा हूं, कॉम्प्लिकेटेड नहीं कर रहा हूं। टॉल, टॉलर और टॉलेस्ट, ऐसे देखा होगा ना आपने। तो ये हमारा होता है पॉजिटिव डिग्री, ठीक है, ये होता है हमारा कंपैरेटिव डिग्री। देखो ये कंपैरेटिव डिग्री जैसे जिसमें ई आर लगता है ना, ई आर, या फिर यहाँ पे क्या लगता है मोर, मोर भी बताते हैं हम कि भाई वो और ज्यादा अच्छा है ना। और यहाँ पे ये हमारा जो ई एस टी वाला होता है, ये हमारा कौन सा होता है, ये होता है हमारा सुपरलेटिव, सुपरलेटिव होता है, ठीक है। अब इसके अंदर हम क्या लगाते हैं, और मोस्ट करके भी हम इसके अंदर लगाते हैं, ठीक है, मोस्ट करके। तो कंपैरेटिव कौन सा हो गया भाई हमारा ई आर वाला, या फिर जो मोर से बनता है, और सुपरलेटिव कौन सा हो गया हमारा ई एस टी वाला, या फिर जो मोस्ट से बनता है। अब हमें सीखना क्या है, हमें सीखना ये है कि ये जो हमारे गिवन वर्ड्स हैं हमारी स्क्रीन के ऊपर, परफेक्ट, यूनिक, एम्प्टी, सुप्रीम, ये सारे जो वर्ड्स हैं इनका ना ही कंपैरेटिव डिग्री बनेगी और ना ही सुपरलेटिव डिग्री बनेगी। मतलब कि कंपैरेटिव डिग्री के अंदर ना ही ये ई आर के अंदर एग्जिस्ट करते और ना ही ये मोर करके बनते हैं, इनके आगे मोर भी नहीं लगता, ठीक है। मैं क्या बात करूं, बिल्कुल अच्छे से रोशनी डालूंगा इस चीज पे, देखना। सुपरलेटिव के अंदर ना ही ये ई एस टी वाले बनते, ना ही इनके आगे मोस्ट लगता। अगर मैं आपसे कह रहा हूं, देखो आप ध्यान से समझना, परफेक्टर, परफेक्टेस्ट, ऐसा सुना है आपने? नहीं सुना ना, ये तो आपकी सेंस भी कह रही होगी कि ऐसा तो हमने नहीं सुना। ठीक बात है, हमने नहीं सुना। तो अब सीखना क्या है हमें कि ये हमेशा हमारे पॉजिटिव डिग्री के अंदर ही रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे कहता हूं कि मान लो she is the, she is the most, ध्यान से सुनना इस चीज को, she is the most unique, she is the most unique singer, she is the most unique singer of our college, ठीक है, she is the most unique singer of our college. तो देखो अब हमने क्या सीखा यहाँ पे कि भाई ये जो हमारा यूनिक है, ये यूनिक हमारा एक ऐसा वर्ड है, ना ही ये मोर वाले के साथ बनता, ई आर वाले के साथ बनता, ना ही ये सुपरलेटिव के अंदर बनता है ना। तो यहाँ पे तो इसके आगे क्या लगा दिया, मोस्ट लगा दिया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा। क्यों हो जाएगा गलत, अब इस चीज को ध्यान से फील करो आप। अब एक बात बताओ, यूनिक जो चीज है वो तो अपने में ही सबसे अलग है ना, तो उसके आगे मोस्ट यूनिक करके क्या हो जाएगा, वो तो फिर भी यूनिक ही है। तो यहाँ पे जो ये मोस्ट लगा है ये बेकार ही लगता है, ठीक है, ये नहीं होता। तो इसका करेक्ट सेंटेंस क्या हो जाएगा, she is the unique singer of our college, she is the unique singer of our college, ये हमारा एकदम करेक्ट सेंटेंस हो जाएगा। आई बात समझ में? भाई यूनिक तो अपने में ही यूनिक है, अब उसके आगे मोस्ट लगा के आप क्या ही दर्शाना चाह रहे हो, तो ये गलत होते हैं, ये ग्रामेटिकल एरर होते हैं। यहाँ पे एग्जामिनर सीधा सीधा आपके नंबर काटेगा, इस चीज का ध्यान रखना है हमें। एक और एग्जाम्पल लेते हैं और, और अच्छे समझ-, समझेंगे हम। मैं ये कह देता हूँ भाई कि, अ, मान लो the glass, uh, the glass is more empty, ऐसे लिख लेते हैं, the glass is more empty, the glass is more empty, uh, than the next one, then the, uh, then the one next to it, ऐसे लिख लो, then the one next to it, ऐसे लिख लेते हैं भाई, ठीक है। अब देखो भाई हमने क्या सीखा कि एम्प्टी तो हमारा एक ऐसा वर्ड है, कहाँ गया हमारा एम्प्टी, एम्प्टी तो हमारा ऐसा वर्ड है जो इसका कंपैरेटिव और सुपरलेटिव बनता ही नहीं है, तो फिर काहे हम इसके आगे भाई ये मोर लगा रहे हैं, नहीं लगा सकते भाई मोर। अब एक बात बताओ, जो चीज खाली है अब वो मोर खाली लगा के वो और ज्यादा खाली क्या दर्शाना चाह रहे हो, तो ये चीज गलत है। इसका करेक्ट सेंटेंस क्या होगा, the glass is empty, the glass is empty then, the glass is empty then the one next to it, है ना, the glass is empty then the one next to it, ये हमारा बिल्कुल करेक्ट सेंटेंस होगा, राइट। तो ये कुछ वर्ड्स जो है ना, आप एक दो बार रिपीट करेंगे आपके माइंड के अंदर स्टिक हो जाएंगे, ठीक है ना। तो ये गलतियां हमें नहीं करनी है। अब जो चीज, अब देखो वही बात है, एक ग्लास ये ए है और एक ग्लास बी है, मैं कह रहा हूं बी वाला ग्लास जो है ए वाले ग्लास से ज्यादा खाली है, तो भाई मैं मोर एम्प्टी लगा के क्या दर्शाना चाह रहा हूं, वो तो गलती कर रहा हूं ना मैं, एम्प्टी लगा दिया तो वैसे ही हमें पता चल जाएगा कि बी वाला हमारा खाली है। बात आ रही है समझ में? तो ये गलतियां ही पकड़नी है भाई हमें, ठीक है ना, ये गलतियां नहीं करनी है।
एक तीसरी गलती जो कि बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है भाई, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मान लो एक सब्जेक्ट लिखता हूं मैं, सब्जेक्ट वन। अब सब्जेक्ट कौन होता है? जो कार्य को करता है ना, करता है या करती है या करते हैं, वो हमारे सब्जेक्ट होते हैं, ठीक है। एक हमारा सब्जेक्ट लगा है और दूसरा उसी सेंटेंस के अंदर हमारा एक दूसरा भी सब्जेक्ट है, और उनके बीच में हमारे क्या वर्ड्स हैं, उनके बीच में हमारे वर्ड्स है भाई, मान लो विद, ठीक है, और, और लगा लो आप अलोंग विद, है ना, अलोंग विद, उसके साथ आप लगा लो टुगेदर विद, है ना, टुगेदर विद, और उसके साथ आप मान लो as always, as always, as always, है ना, as all, uh, as well as, as well as, sorry I am so sorry, as well as, as well as, ठीक है, ये वर्ड्स हैं, ठीक है। अब आपने सेंटेंस पढ़ा, ध्यान से देखना, बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज। आप आगे पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए, पढ़ते चले गए। अब आपने ये जो वर्ब है ना, एक सेंटेंस में वर्ब भी होगी हमारी। अब ये जो वर्ब है, बच्चे अक्सर क्या गलती करते हैं, ये वर्ब किसके अकॉर्डिंग लगाते हैं, ये वर्ब लगाते हैं बच्चे इस वाले सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, बट एक्चुअल में हमारी वर्ब किस पे डिपेंड करेगी, ये वर्ब हमारी डिपेंड करती है सब्जेक्ट वन पे, सब्जेक्ट वन पे डिपेंड करेगी भाई। ये साफ साफ क्या बात कर रहा हूं इस चीज पे, देखो बिल्कुल रोशनी डालूंगा और पिक्चर ऐसी क्लियर होगी आपको जैसे बाहुबली ने, अ, सॉरी कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा था, बिल्कुल पिक्चर क्लियर होगी। देखो भाई अब जरा मैं एक एग्जाम्पल लिखता हूं, Mohan, Mohan along with his friends, Mohan along with his friends, ठीक है, Mohan along with his friends, यहाँ पे वो डालते हैं अब हम, आ, मान लो इज या फिर आर, है ना, वॉचिंग, वॉचिंग टीवी। अब देखो भाई ध्यान से सुनना इस चीज को, बिल्कुल पिक्चर बहुत बढ़िया से क्लियर होने वाली है। मोहन जी हमारे क्या हो गए, सब्जेक्ट वन हो गए, ठीक बात है। उसके बाद हमने आगे पढ़ा, अब ये हिज फ्रेंड्स, ये फ्रेंड्स क्या हो गए उसके सब्जेक्ट टू हो गए, है ना। अब यहां पे देखो ये दोनों चीज क्या है हमारी, इज और आर क्या है, ये है हमारी वर्ब। अब ये वर्ब किस पे डिपेंड करेगी, हमने अभी देखा ये डिपेंड करेगी हमारे सब्जेक्ट वन के ऊपर। यहां पे अक्सर बच्चे गलती करते हैं, क्या वो लगा देते हैं Mohan along, along with his friends. देखो उस, उनको लगता है फ्रेंड्स आ रहा है तो आर अच्छा होगा, मेरी सेंस कह रही है, बट एग्जामिनर ऐसे करके बैठ जाता है। फिर वो मेम देखा है ना आपने, एग्जामिनर आपको ऐसे घूर रहा होता है कि कर दी गलती, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, ये हमारा यहाँ पे इज करेक्ट होगा, क्योंकि जब कभी भी हमारे दो सब्जेक्ट कुछ words like with, along with, together with, as well as, जैसे कि यहाँ पे विद आ गया, इससे कनेक्टेड हो तो उसके आगे वाली जो वर्ब होती है वो सब्जेक्ट वन पे डिपेंड करती है। तो करेक्ट सेंटेंस हमारा क्या हो जाएगा, Mohan along with his friends is watching TV. Clear है आपको ये चीज बढ़िया से? आगे देखते हैं, एक और एग्जांपल देखते हैं, अभी थोड़ी ना क्लियर हुई है, अब होगी देखो क्लियर। कितना बढ़िया एग्जांपल ले रहा हूं। I As well as I as well as you, है ना, I as well as you, यहाँ पे लिख लेते हैं इज, एम और आर, है ना, I as well as you is am are a teacher, ठीक है, मैं और तुम क्या हो, एक टीचर हो। अब यहाँ पे हमें वर्ब लगानी है। अब देखो भाई, सब्जेक्ट वन हो गया हमारा आई, सब्जेक्ट टू हो गया हमारा यू। अब ये किससे कनेक्टेड है, एज वेल एज से। और हमने क्या देखा, जब कभी भी एज वेल एज से दो सब्जेक्ट कनेक्ट होंगे तो ये जो हमारी वर्ब है ये किसके ऊपर डिपेंड करेगी, ये हमारी डिपेंड करेगी सब्जेक्ट वन के साथ। और आई के साथ क्या आता है, I am a boy, I am a teacher, तो यहाँ पे क्या होगा, एम करेक्ट होगा। I as well as you am a teacher, this is the correct sentence. ये हमारी करेक्ट सेंटेंस है। हमें पता है क्या लगता है, हम गलती क्या करते हैं, I as well as you are a teacher कर देते हैं, क्योंकि हमें लगता है अरे यू है तो यू के साथ आर आएगा। वही मैं कह रहा हूं ना, हम, हमें अक्सर लगता है कि ये वर्ब सब्जेक्ट टू पे डिपेंड करेगी, बिल्कुल कांटा लगा लो आज से नहीं करेगी, सब्जेक्ट वन पे डिपेंड करेगी। कह दो वाली बात नहीं समझ में आई, आगे पक्का से समझ में। अब मान लो इस सेंटेंस में मैं थोड़ा सा चेंज कर देता हूं, है ना, ऐसे कर लेते हैं, मान लो कि यू, है ना, ऐसे कर लेते हैं you as well as I, है ना, you as well as I, और यहाँ पे कर लेंगे इज एम एंड आर, ठीक है, आर टीचर, है ना। अब देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे सब्जेक्ट बदल गए, तो हमने तो क्या सीखा है, हमने सीखा है कि हमेशा सब्जेक्ट वन पे डिपेंड करेगी। तो यहाँ पे सब्जेक्ट वन क्या है मेरा, यू, और यू के साथ क्या लगता है, आर। अब इस केस में मेरा आर लगाना बिल्कुल ठीक होगा। बच्चे मुझे उम्मीद है कि आप इस सेशन को ना एंजॉय कर रहे हो, आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो तो बच्चे वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस आगे आने वाली हैं आपके साथ, ठीक है। तो बढ़िया से नोट कर लिया, आगे चलें, ठीक है जी, आगे चलते हैं। अब हम आगे चलते हैं भाई। अब आगे मान लो मैं एक क्वेश्चन लिखता हूं आपको, आ, बढ़िया सा क्वेश्चन लेते हैं भाई कि my friend, my friend arrived, my friend arrived dash Wednesday, dash Wednesday morning, ठीक है, डैश वेंसडे मॉर्निंग, राइट। अब मैं आपको चार ऑप्शन दे देता हूं कि भाई इन होगा या फिर एट होगा या ऑन होगा या फिर फ्रॉम होगा, आपको इनमें से चूज करना है। अब कुछ बच्चे बोलेंगे कि हाँ सर बिल्कुल ऑन होगा, अरे बिल्कुल ठीक बात है भाई, ऐसे थोड़ी ना गलत होगा, ऑन आपका बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे अक्सर बच्चे गलतियां करते हैं, उनको समझ ही नहीं आता कि डेट के साथ क्या एट आएगा, ऑन आएगा, इन आएगा, पर्टिकुलर डे के साथ क्या आता है नहीं पता। ये प्रेपोजिशंस के अंदर हम बहुत अच्छे से सीखते हैं भाई, और ये वाला रूल देखने के बाद आपको मजा आ जाएगा, आप, आप लाइफ में कभी दिक्कत नहीं करोगे, ठीक है ना। तो हमें सीखना क्या है, जब कभी भी एक डेफिनेट डेफिनेट डे की बात होगी, है ना, डेफिनेट डे हो जाए, जैसे कि अभी मैं पहले लिख देता हूँ, कोई डेफिनेट डे हो, कोई डेफिनेट टाइम हो, ठीक है ना, कोई डेफिनेट ड्यूरेशन हो, ठीक है, ड्यूरेशन हो, या फिर डेफिनेट आपका कोई ईयर हो, या फिर आपका डेफिनेट कोई मंथ हो, राइट, उसके साथ आप याद रखो डेफिनेट कोई लोकेशन हो, ठीक है ना, या फिर और आप कह सकते हो डेफिनेट कोई डेट हो, तो उनके साथ क्या लगता है इस चीज़ का ध्यान रखना। मतलब अब लगा लो आपसे गलतियां कभी नहीं होगी, इस चीज़ की गारंटी लेता हूं मैं। तो जब कभी भी हम कोई डेफिनेट डे की बात करते हैं तो हमारी प्रेपोजिशन क्या आती है, ऑन आती है, ठीक है। जब कभी भी एक डेफिनेट टाइम की हम बात करते हैं तो डेफिनेट टाइम में हमारा आता है एट, राइट। जब कभी भी कोई ड्यूरेशन हो तो ड्यूरेशन कुछ भी हो सकता है, वो एक ईयर हो सकता है, वो ड्यूरेशन एक मंथ हो सकता है, तो ड्यूरेशन के साथ हमेशा क्या आता है, इन आता है। तो अब देखो ईयर भी क्या है, एक तरीके की ड्यूरेशन है, मंथ क्या है, एक तरीके की ड्यूरेशन है, तो क्या आएगा, इन आ जाएगा इसके साथ भी, राइट। जब कभी एक डेफिनेट लोकेशन की हो, तो जैसे कि आप बोल रहे हो फोन पे कि भैया हम आपसे मिलेंगे राष्ट्रपति भवन, है ना, तो आपने एक डेफिनेट लोकेशन बता दी ना, तो डेफिनेट लोकेशन के साथ क्या आता है भाई, एट आता है। कोई डेफिनेट डेट हो कि भाई मैं तेरे को पंद्रह अगस्त को मिलूंगा देख, ठीक है ना, तो वहां पे क्या आता है हमारा, ऑन आता है डेफिनेट डेट के साथ। अब एक एग्जाम्पल लेंगे, बिना एग्जाम्पल लिए थोड़ी ना समझ में आएगा, बढ़िया से इसको समझेंगे। देखो भाई एग्जाम्पल लेते हैं, I will meet you, I will meet you, ठीक है। अब इसके साथ मैं का, काफी चीजें लिख देता हूँ, ठीक है। पहला हम समझेंगे, फिर दूसरे की बात करूंगा। कितनी चीजें हमने, एक दो तीन चार पाँच छः, दो तीन चार पाँच, आगे देख लेंगे, और भी मेरे दिमाग में आएगा तो और भी देख लेंगे। I will meet you, सबसे पहले ले लेता हूँ भाई मैं एक पर्टिकुलर डेट, डेफिनेट डेट ले ली मैंने, है ना, कि I will meet you. अब डेट है यहाँ पे, पर्टिकुलर डेट है, और डेट के साथ क्या आएगा, ऑन आएगा। सो सेंटेंस पूरा क्या बनेगा, I will meet you on fifteenth August, right. उसी के साथ मैं ले लेता हूँ भाई, अब आगे मान लो डेफिनेट ईयर दे देता हूँ, जैसे कि भाई मैं दो हज़ार इक्कीस में तुझसे मिलूंगा, so I will meet you in two zero two one, क्योंकि पर्टिकुलर ड्यूरेशन हो गई, और ड्यूरेशन मंथ हो जाए या ईयर हो जाए, ड्यूरेशन हो जाए, उसके साथ क्या लगेगा, इन लगेगा, राइट। अब मैं ले लेता हूँ कोई पर्टिकुलर मंथ ही ले लेता हूँ कि I will meet you January, right. तो इसके साथ क्या लगेगा भाई हमारा, हमारा लगेगा इन, क्योंकि क्या है जनवरी एक तरीके की ड्यूरेशन है, राइट। मजा आ रहा है अच्छे से, अच्छा जी। अब आगे देखो कि I will, एक पर्टिकुलर हम ले लेते हैं, टाइम ले लेते हैं नाइन ओ क्लॉक, है ना, कहते हैं ना कि भाई मैं नौ बजे मिलूंगा। सो जब हमारा कोई डेफिनेट टाइम होगा तो उसके साथ क्या लगता है भाई, एट लगता है, तो क्या आ जाएगा, एट नाइन ओ क्लॉक। मजा आ रहा है, बढ़िया से मजा आ रहा है। अच्छा जी, आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। अब मैं ले लेता हूं फॉर एग्जाम्पल डेफिनेट लोकेशन ले लेते हैं सीपी। सीपी क्या है भाई? सीपी दिल्ली में एक जगह है जिसको कैनॉट प्लेस कहते हैं हम, राइट। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, अब डेफिनेट लोकेशन है तो डेफिनेट लोकेशन के साथ क्या आता है, एट आता है, तो हम लगा देंगे एट, ठीक है। उसी के साथ मैं एक डे ले लेता हूँ, आगे एक डे ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल संडे ले लेते हैं हम, ठीक है, संडे। तो संडे हमने डेफिनेट डे देखा है तो डेफिनेट डे के साथ क्या लगता है, ऑन लगता है। क्लियर है आपको? तो हमारा सेंटेंस क्या बनेगा, I will meet you in 2021, I will meet you in January, I will meet you at nine o'clock, I will meet you at CP, I will meet you on Sunday. Clear है? तो भाई मुझे उम्मीद है कि अब आप ये गलतियां नहीं करोगे। और अगर आपको ये सेशन मज़ा आया हो इस सेशन के अंदर तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, चैनल को Subscribe करना मत भूलना, साथ ही साथ Bell icon प्रेस ज़रूर कर लेना, क्योंकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक रेगुलर आएंगी और ये यूनिक तरीके से हम पढ़ते रहेंगे वर्बल को, जो कि आपके बोर्ड्स के अंदर भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। सो, मैं मिलता हूं आपके साथ आपके नेक्स्ट सेशन के अंदर। दो मुझे इजाज़त, मिलता हूं बढ़िया से। Till then bye bye, take care, पढ़ाई करते रहिए।